आपने आपके वर्चुअल मशीन में Kali Linux install कर लिया है, बट ये aborted करके एक प्रॉब्लम आ रही होगी आपको। जब भी आप इसे स्टार्ट कर रहे होगे इसको, तो इसे यहाँ पर ये स्टार्ट नहीं हो रहा होगा। तो इसका मैं आज आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ और ये क्यों आती है प्रॉब्लम ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो मेरे वीडियो में आप पूरा एंड तक बने रहे। तो यहाँ पर जैसे ये मेरी मशीन स्टार्ट होगी तो यहाँ पर देखो कुछ ऐसी प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिलेगी, ये यहाँ पर कुछ। तो ये प्रॉब्लम क्या आ रही है तो इसका आज आपको मैं सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम करेंगे क्या, हमारे पीसी को बंद कर देंगे।
यहाँ पर हमने हमारे पीसी को शट डाउन कर दिया है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर हम शट डाउन कर देंगे पूरा। हमको अब शट डाउन करने के बाद करना क्या है मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर।
ई एस सी पर अब मैं आपको बताना चाहूँगा, हर एक सिस्टम का अलग अलग बायो रहता है। जैसे देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे मेरे इसमें भी यहाँ पर बायोस सेटअप मेरे इसमें F10 दे रखा है। आपके इसमें जो भी दे रखा है, आपका डेल का होगा तो आपका F12 हो सकता है, F11 हो सकता है या F9 हो सकता है, वो आपको देखना है। इसके बाद में आपको करना क्या है, ये F10 वाली की, ये वाली है, ये F10 वाली की मैंने दबाई है यहाँ पर। अब आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास में पूरी सेटिंग ऑन हो चुकी है, आप देख सकते हो यहाँ पर। ओके, अब मेरे को करना है क्या, यहाँ पर इसमें मैं जैसे आ गया होगा फिर एक बार सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन होगा, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी, ये देखो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये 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 दिख रहा होगा वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी। ये ये जो दिख रहा है ना, इसको आपको क्या करना है, अनेबल कर देना है। यहाँ पर आना है, ये डिसेबल है अभी मैं इसको कर दूंगा अनेबल। जैसे मैं इसको अनेबल करके यहाँ पर सेव करूँगा F10 दबाकर वापस से, देखो यहाँ पर आपके इसमें दे रखा होगा कैसे सेव होता है, मेरे इसमें F10 से सेव होता है, आपके इसमें देख लेना आप कैसे सेव होता है। इसको ऐसे दबाकर इसको सेव करके ऑन करूँगा मशीन को वापस से। अब मैं वापस से अपना वर्चुअल मशीन को ऑन करता होगा यहाँ पर, तो आप जैसे ही देखोगे मेरा वर्चुअल मशीन ऑन होगा यहाँ पर अभी, तो आप देखो यहाँ पे अभी aborted, aborted आ रहा हैगा। अब मैं इसको क्या करता हूँ, रन करता हूँ यहाँ पर। जैसे ही मैं इसको यहाँ पर रन करूँगा ये ऑटोमेटिकली रन हो जाएगा, आप देखना इसके अंदर। आप देखोगे यहाँ पर मेरा ये Kali Linux स्टार्ट हो चुका है आपके सामने। तो thank you, follow 7minCode और प्लीज़ यार लाइक शेयर एंड subscribe ज़रूर करो अगर मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ तो प्लीज़ यार।